आज मैंने शेयर किया है आपके साथ हरा भरा पोहा की recipe, जो बहुत ही healthy है, डिलीशियस है, बहुत टेस्टी है और ये बच्चों से लेके बूढ़े तक ये बहुत ही चाव से खाएंगे। तो फटाफट हम इसकी recipe की ओर चलते हैं और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा कि मैंने इसमें क्या-क्या मिलाया है। So hello friends, welcome back in my channel with Anulekha. Channel में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि आपके पास नई-नई वीडियो आती रहे। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक स्टेनर मीन्स छन्नी, जिससे से पानी पूरा चला जाए। अब मैं इसमें लूँगी पोहा। पोहा आपको आपके, अ, फैमिली के अकॉर्डिंग लेना है कि आपकी फैमिली में कितने मेंबर्स हैं उसके हिसाब से। तो यहाँ मैंने इतना पोहा ले लिया है अंदाज़ा, जितनी मुझे मेरी फैमिली के अकॉर्डिंग बनाना है। अब मैं इसे पानी से धो लूँगी। तो मेरा यहाँ पर ये स्ट्रेनर माने छन्नी लेने का ये रीज़न है कि इसमें से पानी पूरा नीचे चला जाएगा और पोहे को जितना भीगना है वो उतना ही भीगेगा। तो एक्स्ट्रा पानी पोहे पे नहीं लगेगा, जिससे पोहा चिपचिप नहीं बनेगा। और मैंने एक्स्ट्रा पानी छान हिला के इसे निकाल दिया है। ये देखिए पानी पूरा नीचे हो गया है। तो अब मैंने यहाँ पर ली है कढ़ाई, इसमें मैंने डाला है ऑयल। दो चम्मच मैंने बड़े ऑयल लिए हैं। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी, अ, राई के दाने और हमारे ये क्यूमिन सीड माने ज़ीरा। अब ये इन दोनों को हम अच्छे से भूंज लेंगे। राई पटकने लगी है। फिर मैंने डाला है सौंफ। सौंफ को भी हम अच्छे से भूंज लेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी हमारे मूंगफली दाने। ये देखिए मूंगफली के दाने जब तक अच्छे से फ्राई ना हो जाए तब तक आपको अच्छे से फ्राई करना है। ये मूंगफली का दाना हो चुका है, ये देखिए। अब इसमें ऐड कर दूंगी मैं हमारे प्याज। बड़ा मैंने बारीक काट कर जो प्याज रखा है वो ऐड करेंगे। यहाँ पर पहले हम मूंगफली को देख लेंगे, ये हो चुके हैं। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारे बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज आपको अच्छे से ऐड करके भूंजना है। तो फटाफट मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया प्याज। तो ये हो गए हैं प्याज और हम इसे अच्छे से भूंज लेंगे। ये देखिए प्याज को अच्छे से आपको भूंज लेना है ताकि इसकी स्मेल ना रहे। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो ये मिर्च गई, अब इसे भी हम अच्छे से भूंज लेंगे। ये देखिए अच्छे से आपको इन सभी को भूंज लेना है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी हमारी चॉप्ड की हुई सब्जियां। कुछ सब्जियां जो मैंने आलू, गोभी, फूल गोभी और गाजर मैंने लिया है, जिसे धोकर छोटे-छोटे काट के मैंने रख लिया है। अब मैं उसे ऐड कर दूंगी। ये देखिए ऐसे ऐड करना है। अब इसे अच्छे से हम चला देंगे।
और इसमें हम ऐड कर देंगे अब मटर। ये देखिए, लगभग एक कटोरी मटर मैंने ऐड कर दिया है। आप चाहे तो जो सब्ज़ी आपको शिमला मिर्च, बीन्स भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं, पत्ता गोभी भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको अच्छी लगे तो। और ये मैंने ऐड कर दी मीठी नीम। मीठी नीम ऐड करके हम इसे अच्छे से चला लेंगे। ये देखिए, अब हम इसमें ऐड कर देंगे हल्का सा नमक। तो नमक हल्का सा ऐड करना है कि इससे सब्ज़ी पक जाए। सब्जियाँ नमक डालते ही पानी छोड़ेंगी और फटाफट पक जाएंगी। और इसमें ऐड कर दूंगी मैं हींग। हींग आप पहले भी ऐड कर सकते हैं और अभी भी ऐड कर सकते हैं। तो ये रहा मेरा सब्जियों का भंडार। तो ये फटाफट हम इन सब्जी को पका लेंगे। अब मैं इसे ढक देती हूँ। ढककर मैं इसे दो से तीन मिनट तक पका लेती हूँ। तो ये देखिए, दो से तीन मिनट मैंने इसे खोला है। तो ये देखिए, मस्त तरीके से ये पक चुकी है। ये देखिए, पानी सब्जियां बहुत अच्छे से पक गई हैं। इसे अच्छे से हम चला लेंगे। ये देखिए, अब आप थोड़ा सा आलू को दबा के या काट के चम्मच से देखिए कि ये पकी है कि नहीं। ये देखिए, मीन्स ये पक गई है। ये देखिए, पर हल्का सा भी गाजर मैं हल्का सा और पकाऊंगी। आप चाहे तो इधर ही आप स्टॉप कर सकते हैं। थोड़ी सी धनिया डाल के मैं इसे एक से दो मिनट के लिए ढककर और पका लूँगी। ये देखिए, ढक दिया एक से दो मिनट में। देखिए, वन मिनट मैंने लिया है। ये देखिए, बहुत अच्छे से अब ये पूरे गल गए, पक गए हैं सब्जी। अब हम इसे अच्छे से चला के फटाफट इसमें ऐड कर देंगे कुछ मसाले। आपको लेना है हल्दी, हल्दी पाउडर ऐड किया है और हल्का सा मैंने मिर्च ऐड किया है। जो मिर्च की क्वांटिटी है वो आपने अपने टेस्ट के अनु टेस्ट के अनुसार रखिएगा कि आपको कितनी तीखापन खाना है। और हम इसे अच्छे से कर देंगे मिक्स। अब मैं इसमें जो भिगाकर सोक्ड किया हुआ पोहा इसमें ऐड कर दूंगी। ये मैंने कर दिया है ऐड पोहा और पूरे अच्छे से आप ऐड कर दीजिएगा। और अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी हमारे नमक। जो पोहा के लिए हमें नमक ऐड करना है स्वाद अनुसार। और इसमें ऐड कर दूंगी मैं हरा धनिया। और हरा धनिया ऐड करने के बाद इसे हम मिक्स कर देंगे बहुत ही बढ़िया तरीके से, ताकि पोहा सभी में मिक्स हो जाए, सब्जी पोहा बिल्कुल इक्वली मिक्स हो जाए। ये देखिए कितना सुंदर कलर आ गया है। दोस्तों, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने मेरी अदर वीडियोस के लिंक दिए हैं, आप वहां जाके मेरी पूरी वीडियो देख सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि मैं अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए लेके आऊँ।
तो ये हो चुका है मेरा पोहा। अब इसमें मैं ऐड कर दूंगी लेमन जूस, मीन्स नींबू का रस। ये आप खाते समय भी इसे ऐड कर सकते हैं, नहीं तो अभी ऐड करके आप इसे अच्छे से चला लीजिए। तो अब इसे अच्छे से मैं मिक्स कर दूंगी और अब इसे मैं निकाल लूँगी एक प्लेट में। और इसके ऊपर आप नमकीन डालिए, आप इसमें खट्टा मीठा नमकीन डालिए, इसमें आप काट के प्याज को चॉप्ड करके भी आप इसे ऐड कर कर, कर सकते हैं, मूली काट के ऐड कर सकते हैं। आपकी जैसे इच्छा हो आप खाइए और कमेंट्स करके ज़रूर लिखिएगा कैसा बना है।